वोटिंग खत्म होने के बाद से सामने आए EXIT POLL के नतीजों ने बवाल मचा रखा है और इस बवाल में Poll Tracker के EXIT POLL ने आग में घी डालने का काम किया है। आपको बता दें, जब से ये EXIT POLL निकलकर सामने आया है तब से सारे के सारे EXIT POLL फेल होते हुए नजर आ रहे हैं। देखते ही देखते ये EXIT POLL Social मीडिया पर वायरल हो रहा है और अब तो राहुल गांधी ने भी इस EXIT POLL पर जबरदस्त रिएक्शन दिया है। तो राहुल गांधी ने क्या रिएक्शन दिया है आपको बयान सुनाएंगे, लेकिन उसके पहले इस EXIT POLL के कितने धमाकेदार नतीजे हैं, नतीजे दिखाते हैं। सबसे पहले आप देखिए, ये Poll Tracker का सर्वे है। ये सर्वे Social मीडिया पर वायरल हो रहा है और इस EXIT POLL में जितने भी गोदी मीडिया के EXIT POLL हैं उससे उलट नतीजे दिखाए गए हैं। आप देख सकते हैं कि एनडीए को दो सौ उनतीस से दो सौ अड़सठ सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं। वहीं INDIA गठबंधन की अगर बात की जाए तो दो सौ सैंतीस से दो सौ तिहत्तर सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं। वहीं अदर्स को पच्चीस से उनतालीस सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं Poll Tracker के सर्वे में। आप देख सकते हैं इस सर्वे में ना तीन सौ पार हो रहा है और ना ही चार सौ पार हो रहा है। INDIA गठबंधन को मैक्सिमम सीटें मिल रही हैं दो सौ तिहत्तर, वहीं एनडीए को दो सौ अड़सठ सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं। तो इस सर्वे के मुताबिक, इस EXIT POLL के मुताबिक INDIA गठबंधन को बहुमत मिलता हुआ नजर आ रहा है। बहुमत होता है दो सौ सत्तर और इसमें INDIA गठबंधन को दो सौ तिहत्तर सीटें दी गई हैं। तो जब से ये सर्वे निकलकर सामने आया है, Social मीडिया पर वायरल हो रहा है और अब तो एनडीए को चार सौ पार करवाने वाले EXIT POLL की भी हवा निकलती हुई दिखाई दे रही है। उनकी भी हालत खराब हो रही है और होश उड़ गए हैं लोगों के। आपको बता दें, इस EXIT POLL को लगातार Social मीडिया पर शेयर किया जा रहा है और इसमें लिखा भी गया है कि जनता का EXIT POLL जीतेगा INDIA दो सौ पिचानबे सीटें। तो दो सौ पिचानबे सीटें जीतेगा INDIA और इसी को लेकर अब तो राहुल गांधी का रिएक्शन भी निकलकर सामने आ गया है। कैसे राहुल गांधी ने गोदी मीडिया को मुंह पर बेइज्जत किया है और जबरदस्त जवाब दिया है, बयान सुनिए।
मोदी मोदी पोल, मोदी पोल। इसका नाम EXIT POLL नहीं है ब्रदर, इसका नाम EXIT POLL नहीं है, इसका नाम मोदी मीडिया पोल है। ये मोदी जी का पोल है, फैंटेसी पोल है उनका।
सर, कितनी सीटें आ रही हैं आपके हिसाब से?
सरकार बन रही है सर। सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग सुना आपने? Two ninety five, two ninety.
तो आप देख सकते हैं कि ये गोदी मीडिया है कितना बेशर्म हो चुका है। पहले तो EXIT POLL बनाए, उस EXIT POLL में कांग्रेस का कोई भी प्रवक्ता शामिल नहीं हुआ। अब आप देख सकते हैं कि उस EXIT POLL का जवाब लेने के लिए कांग्रेस मुख्यालय पहुंच गए हैं। राहुल गांधी से सवाल करते हैं कि EXIT POLL पर क्या बोलेंगे सर, और जब सर बोलते हैं तो सबकी बोलती बंद हो जाती है। आप देख सकते हैं कि राहुल गांधी का कहना है कि EXIT POLL नहीं, ये मोदी का पोल है, ये उनकी फैंटेसी का पोल है। INDIA गठबंधन जीतेगा और INDIA गठबंधन को दो सौ पचानवे सीटें आने वाली हैं।
यहाँ पर राहुल गांधी सिद्धू मूसेवाला के गाने 295 का भी जिक्र करते हुए नजर आते हैं। तो आप देख सकते हैं जहां एक तरफ गोदी मीडिया के सर्वे में एनडीए को बहुमत मिल रहा है, वहीं दूसरी तरफ Poll Tracker के सर्वे ने बवाल मचाने का काम किया है। INDIA गठबंधन फुल कॉन्फिडेंट मोड में दिखाई दे रहा है। राहुल गांधी का कहना है कि INDIA गठबंधन को दो सीटें आएंगी और इसी के साथ अखिलेश यादव का कहना है कि अगर इन लोगों ने चंडीगढ़ चुनाव की तरह खेल नहीं किया तो भारतीय जनता पार्टी की बहुत बुरी हाल होने वाली है। देखिए, अखिलेश यादव का कहना है कि भाजपा बुरे पूरे देश का परिणाम चंडीगढ़ चुनाव की तरह बदलना चाहते हैं, लेकिन INDIA ऐसा नहीं होने देगा। जनता गुस्से में है। तो जनता कितना गुस्से में है, INDIA गठबंधन की रैली में कैसे जनसैलाब उमड़ा, कैसे रोड शो में जनसैलाब उमड़ा, आप तस्वीरें देख सकते हैं। अब इसके बाद जब सर्वे निकलकर सामने आए हैं तो गोदी मीडिया ने एक तरफा एनडीए को जिता दिया है। इसके बाद से INDIA गठबंधन को शक हो रहा है कि पहले तो इन लोगों ने EXIT POLL जारी किए हैं और अब EXIT POLL जारी करने के बाद हो सकता है कि खेल किया जाए कि चंडीगढ़ मेयर पद चुनाव की तरह इस बार लोकसभा चुनाव के नतीजों को भी बदल दिया जाए, क्योंकि जब कैमरे पर आप जानते हैं कि चंडीगढ़ मेयर पद चुनाव में एनडीए को जिताया जा सकता है, बेईमानी की जा सकती है, तो होने को तो कुछ भी हो सकता है। उसका तो वीडियो निकलकर सामने आ गया था। अब ये तो लोकसभा चुनाव है तो कितने वीडियो सामने आएंगे और कैसे जांच होगी, अपने आप में कई सवाल खड़े होते हैं। इस पर अखिलेश यादव का कहना है कि EXIT POLL बनाकर पहले ही भारतीय जनता पार्टी ने तैयारी कर ली है, लेकिन इस तैयारी को हम पूरा नहीं होने देंगे। EXIT POLL को लेकर आगे क्या कहते हैं अखिलेश यादव, सुनिएगा। उनका कहना है कि ये भाजपाई EXIT POLL है, इसे महीनों पहले ही तैयार कर लिया गया ताकि रिजल्ट में घपला कर सकें। तो घपला करने की तैयारी तो पूरी कर ली गई है, लेकिन इस बार ये घपला नहीं हो पाएगा क्योंकि 4 जून को पिक्चर रिलीज होगी और कहा जाएगा कि एक थी भारतीय जनता पार्टी।
चार जून को जब 12 बजे के लगभग वोट गिनती आगे बढ़ रही होगी, उस समय देश में एक पिक्चर रिलीज होगी, उसका नाम होगा एक थी भारतीय जनता पार्टी।
तो आप देख सकते हैं कि अखिलेश यादव से लेकर राहुल गांधी और INDIA गठबंधन कितना फुल कॉन्फिडेंट मोड में दिखाई दे रहा है। INDIA गठबंधन में इंटरनल रिपोर्ट निकलकर सामने आई है और इस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि INDIA को 295 सीटें आने वाली हैं। और वैसे भी उस EXIT POLL पर कैसे ही भरोसा किया जाए जिस EXIT POLL में प्रज्वल रेवन्ना से लेकर बृजभूषण शरण सिंह का बेटा भी चुनाव जीतता हुआ दिखाई दे। आपको बता दें, जब से EXIT POLL निकलकर सामने आए हैं तब से बवाल मचा हुआ है और बवाल इस बात को लेकर भी मचा हुआ है कि इन EXIT POLL में प्रज्वल रेवन्ना, जिसने सैकड़ों बेटियों की जिंदगी तबाह कर दी, वो भी हासन सीट से जीतता हुआ नजर आ रहा है।
और तो और बृजभूषण शरण सिंह का बेटा करण सिंह भी कैसरगंज सीट से जीतता हुआ नजर आ रहा है। तो ये EXIT POLL है और इस EXIT POLL में कैसे नतीजे बताए जा रहे हैं आप देख सकते हैं। इसी को लेकर पत्रकार हैं गुरप्रीत गैरीवालिया कहते भी हैं कि बृजभूषण का लड़का जीत रहा है EXIT POLL में, प्रज्वल रेवन्ना भी जीत रहा है EXIT POLL में। देश के लोग ऐसा कभी नहीं करेंगे मेरे मुताबिक। तो देश के लोग प्रज्वल रेवन्ना और बृजभूषण शरण सिंह के बेटे जैसे लोगों को कैसे जिता देंगे, सवाल खड़ा होता है। 2024 लोकसभा चुनाव में महंगाई और बेरोजगारी मुद्दा है, ये तो सीएसडीएस के सर्वे में भी निकलकर सामने आया। INDIA गठबंधन ने इसे मुद्दा बनाया। उसके बाद मंगलसूत्र, मटन, मछली किस तरीके के बयान दिए गए आप जानते हैं। फिर भी EXIT POLL में इसका असर बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है। EXIT POLL में गोदी मीडिया भारतीय जनता पार्टी को 400 पार करता करवाता हुआ नजर आ रहा है। आखिर किस तर्ज पर यह 400 पार करवाया जा रहा है, सवाल खड़ा होता है। एक तरफ गोदी मीडिया का सर्वे है, वहीं दूसरी तरफ Poll Tracker का सर्वे है, जिसमें INDIA गठबंधन को 273 सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं। वहीं दूसरी तरफ INDIA गठबंधन को लेकर राहुल गांधी का दावा है कि इस बार दो सीटें आने वाली हैं। तो आपको क्या लगता है इस बार INDIA गठबंधन को कितनी सीटें आएंगी या फिर कि एनडीए 400 पार हो जाएगा? 4 जून को किसका EXIT POLL फेल होने वाला है? 2024 लोकसभा चुनाव में क्या होने वाला है? आपकी क्या राय है इस पूरी खबर पर, Poll Tracker के सर्वे पर और राहुल गांधी के रिएक्शन पर? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, Subscribe बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।